नमस्कार दोस्तों, JP Stenography यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। यह dictation 80 शब्द प्रति मिनट का होगा, जो कि लीगल डिक्टेशन रहेगा। छः मिनट तक बोला जाएगा, 10 सेकंड बाद स्टार्ट किया जाएगा। दोस्तों, इस dictation का पीडीएफ आपको टेलीग्राम ग्रुप पे मिलेगा, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। आप वहां से जाकर डाउनलोड कर सकते हैं, साथ ही टेलीग्राम ग्रुप भी ज्वाइन कर सकते हैं। रेडी हो जाइए, रेडी स्टार्ट। अपीलकर्ता की ओर से पेश विद्वान वरिष्ठ अधिवक्ता सुश्री मखीजा द्वारा यह कहा गया है कि वास्तव में यह आगे की विवेचना का मामला नहीं है, बल्कि यह पुनः विवेचना का मामला है और इसलिए पुनः विवेचना के लिए मजिस्ट्रेट की पूर्व स्वीकृति आवश्यक है। यह कहा गया है कि वर्तमान मामले में सचिव गृह ने पहले एक निर्णय लिया और विवेचना को सीबीसीआईडी को स्थानांतरित करने के लिए आदेश पारित किया और उसके बाद विवेचक ने केवल विवेचना अन्वेषण के हस्तांतरण के बारे में विद्वान मजिस्ट्रेट को सूचित किया, जिसे कानून द्वारा विशेष रूप से सीआरपीसी की धारा एक सौ तिहत्तर आठ द्वारा अपेक्षित सम्यक प्रक्रिया का पालन करना नहीं कहा जा सकता है। आगे यह कहा गया है कि तथ्यों पर भी उच्च न्यायालय ने यह मत व्यक्त करते हुए वस्तुतः गलती की है कि विवेचना का निर्देश देने वाला आदेश संबंधित मजिस्ट्रेट की सहमति से पारित किया गया था। यह कहा गया है कि प्रतिवादी संख्या आठ के विद्वान अधिवक्ता भी उच्च न्यायालय के समक्ष यह तर्क देने में गलत थे कि सचिव गृह द्वारा पारित विवेचना का आदेश ऐसा करने के लिए सक्षम मजिस्ट्रेट की अनुमति लेने के बाद पारित किया गया था।
यह तर्क दिया गया है कि ऐसा कुछ भी अभिलेख पर नहीं है कि विद्वान मजिस्ट्रेट द्वारा कोई अनुमति मांगी गई थी और मंजूर की गई थी। यह कहा गया है कि जो कुछ भी अभिलेख पर है वह केवल विद्वान मजिस्ट्रेट को सूचित करना है और इससे अधिक कुछ नहीं है। यह भी कहा गया है कि उच्च न्यायालय ने इस तथ्य को उचित रूप से नहीं समझा और विचार नहीं किया है कि प्रतिवादी संख्या आठ और ग्यारह के खिलाफ दो बारह दो हज़ार सोलह दिनांकित पूरक आरोप पत्र के अनुसार आरोप पत्र दायर किया गया था, जिसका विद्वान मजिस्ट्रेट ने इक्कीस बारह दो हज़ार सोलह को संज्ञान लिया था और उसके बाद प्रतिवादी संख्या आठ ने आरोप पत्र सहित पूरी आपराधिक कार्यवाही मलिक प्रतिवादी संख्या आठ और ग्यारह की ओर से पेश हुए हैं। हस्तक्षेपकर्ता की ओर से विद्वान अधिवक्ता श्री आनंद संजय एम नूली पेश हुए हैं। अपीलकर्ता की ओर से पेश विद्वान वरिष्ठ अधिवक्ता सुश्री मखीजा ने बलपूर्वक कहा है कि सचिव गृह द्वारा सीबीसीआईडी को आगे की विवेचना हस्तांतरित करने का आदेश पूरी तरह से अवैध है और दंड प्रक्रिया संहिता के प्रावधानों के विपरीत है। यह कहा गया है कि वर्तमान मामले में राज्य की विवेचना एजेंसी द्वारा गहन विवेचना के बाद प्रतिवादी संख्या आठ और ग्यारह के खिलाफ आरोप पत्र दायर किया गया था। यह कहा गया है कि एक बार आरोप पत्र दायर किए जाने के बाद एक आरोपी की मां के कहने पर।
सचिव गृह को आगे की विवेचना को हस्तांतरित नहीं कर सकते थे। यह बलपूर्वक कहा गया है कि सचिव गृह द्वारा विवेचना के स्थानांतरण का ऐसा आदेश और वह भी एक अभियुक्त की मां के कहने पर विधि के विपरीत है और यह बिल्कुल भी स्वीकार्य नहीं है। स्टॉप।